हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका अपने चैनल Recipe Recipe में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही खास डेजर्ट sewai custard falooda की रेसिपी लाई हूँ। ये रेसिपी बहुत ही शानदार और लजीज रेसिपी है। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है और इसे बनाने के लिए जो सामग्रियाँ चाहिए वो हर घर में ईजिली अवेलेबल होते हैं। इस रेसिपी में आपको खीर का भी टेस्ट मिलेगा, custard का भी और falooda का भी। custard, फ्रूट्स, नट्स और सेवई के कॉम्बिनेशन से ये रेसिपी बहुत ही लाजवाब बनती है। अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप इसे बार-बार बनाना चाहेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी की शुरुआत करते हैं। सेवई कस्टर्ड बनाने के लिए हमें चाहिए सेवई हाफ कप जो कि 60 ग्राम है। मैंने मोटी वाली सेवई ली है, पतली वाली नहीं। मोटी और पतली वाली सेवई के पकने का समय अलग-अलग होता है। चीनी हाफ कप जो कि 100 ग्राम है, घी half tablespoon, custard two plus half tablespoon, थोड़े से केसर हैं, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स है जिसमें कि कटे हुए किशमिश 1 टेबल स्पून, कटे हुए काजू 1 टेबल स्पून, कटे बादाम 1 टेबल स्पून, पिस्ता हाफ टेबल स्पून है। ड्राई फ्रूट्स की मात्रा आप अपने हिसाब से घटाया बढ़ा सकते हैं। थोड़े से फ्रूट्स भी लिए हैं, इन्हें हम काट लेंगे। आप अपनी पसंद के कोई भी फ्रूट ले सकते हैं। फ्रूट्स की मात्रा अपने हिसाब से घटाया बढ़ा सकते हैं। थोड़ी सी टूटी फ्रूटी भी मैंने ली है। 1 लीटर दूध है, ये रूम टेम्परेचर पर है। दूध में से हम आधा कप दूध निकाल लेंगे। इसमें हम custard डालकर अच्छे से मिला लेंगे। custard को हमेशा ठंडे या फिर रूम टेम्परेचर के दूध में ही मिलाना चाहिए। घोल में किसी तरह के लम्स नहीं रहे, इसलिए इसे अच्छे से मिलाना है। सेवई कस्टर्ड बनाने के लिए सबसे पहले हम सेवई को रोस्ट कर लेंगे। इसके लिए मैं घी को पैन में गर्म कर रही हूँ। घी गर्म हो चुकी है, इसमें हम सेवई को डाल देंगे। सेवई को हम मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। इसे हमें लगातार चलाते रहना है ताकि सेवई जले ना। सेवई रोस्ट हो चुकी है। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर देती हूँ। इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब हम किसी बर्तन में दूध को गर्म कर लेंगे। दूध में एक उबाल आने का हम वेट करेंगे। बीच-बीच में इसे चलाते भी रहना है ताकि दूध जले नहीं। दूध जलने से सेवई कस्टर्ड का टेस्ट खराब हो सकता है। इसे लगातार चलाने की ज़रूरत नहीं है। दूध में एक उबाल आ चुका है। अब हम इसमें सेवई डाल देंगे। सेवई को हम मीडियम फ्लेम पर 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे। इसे बीच-बीच में चलाते भी रहना है, लेकिन लगातार चलाते रहने की ज़रूरत नहीं है। साइड में लगी मलाई को भी स्क्रैच करते रहेंगे ताकि मलाई जले नहीं। सेवई को पकते हुए 5 से 6 मिनट हो चुके हैं। अब मैं सेवई चेक करके बताती हूँ। सेवई को दबा कर देखेंगे, ये टूट रहा है, यानी कि ये पक चुका है। अब इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी को घुलने तक हमें इसे पकाना है। इस समय भी गैस की फ्लेम मीडियम रहेगी। इसी समय इसमें केसर डाल देंगे। केसर डालने से इसमें केसर का टेस्ट तो आएगा ही, साथ ही सेवई कस्टर्ड का कलर भी थोड़ा सा येलोइश हो जाएगा, जो कि देखने में काफ़ी टेम्पटिंग लगेगा।
चीनी सेवई में पूरी तरह से घुल चुकी है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। इसे अच्छे से मिलाएंगे। इसी समय हम इसमें custard का घोल डालेंगे। custard को डालने से पहले इसे हम अच्छे से एक बार मिला लेंगे, क्योंकि मैंने पहले ही custard को घोल लिया था और घोलने के तुरंत बाद से ही custard पाउडर बर्तन की पेंदी के नीचे बैठने लगता है। custard के घोल को हम धीरे धीरे करके सेवई में डालेंगे, साथ ही हम सेवई को चलाते भी रहेंगे। ऐसा करना जरूरी है क्योंकि ऐसा नहीं करने से custard दूध में लम्स बना सकता है। इस समय गैस की फ्लेम लो रहेगी। सेवई custard को हम पाँच मिनट के लिए चलाते हुए लो फ्लेम पर पकाएंगे। इसे लगातार चलाते रहना जरूरी है। लगातार नहीं चलाते रहने से custard जल सकता है। साइड में लगी मलाई को भी स्क्रैच करते रहेंगे ताकि ये मलाई जले नहीं। custard को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। सेवई custard तो तैयार है, लेकिन हम इसे अब पूरी तरह से ठंडा करेंगे। इसके बाद ही हम इसमें फ्रूट्स डालेंगे, क्योंकि गर्म custard में फ्रूट्स डालने से custard तुरंत ही पतला होने लगता है। इसको पूरी तरह से ठंडा होने में आधा से एक घंटा लग जाएगा। बीच-बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे ताकि custard पर पपड़ी ना बने। अभी custard पतली लग रही है, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडी होगी वैसे वैसे ये गाढ़ी होती जाएगी। सेवई custard पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी गाढ़ी हो गई है। ये चिल्ड खाने में ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र करके फ्रिज में रख दूंगी। अगर आप चिल्ड custard पसंद नहीं करते हैं तब आप इसी समय इसमें कटे फ्रूट्स डालकर सर्व कर सकते हैं। अब हम इसे एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में ढक कर रख देंगे। ये पूरी तरह से चिल्ड हो जाएगा, तब ये खाने में बहुत अच्छा लगेगा। लगभग दो घंटे हो गए हैं, सेवई custard काफ़ी चिल हो गया है। देखिए फ्रेंड्स, ये कितना गाढ़ा लग रहा है। मैंने जो फ्रूट्स लिए थे उसे मैंने काट लिए हैं। इन्हें मैं सेवई custard में डाल देती हूँ। मैंने थोड़े से फ्रूट्स डेकोरेशन के लिए बचा लिए हैं। थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ली है, इसे भी मैं डाल देती हूँ। फ्रेंड्स, आप चाहें तो सारे फ्रूट्स इसी समय सेवई custard में डाल सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर बताना चाहूँगी कि हमेशा सर्व करने से पहले फ्रूट्स को custard में डालें, क्योंकि फ्रूट्स की वजह से ये धीरे-धीरे पतला होने लगता है। फ्रूट्स को हम ज़्यादा से ज़्यादा एक से डेढ़ घंटे पहले चिल्ड custard में डाल सकते हैं, लेकिन फ्रूट्स डालने के बाद हमें इसे फ्रिज में रखना पड़ेगा। फ्रिज में ये जल्दी पतला नहीं होता है। अब मैं sewai custard falooda को सर्व करके बताती हूँ। आप इसे किसी बोल या फिर ग्लास में सर्व कर सकते हैं। सबसे पहले मैं एक चम्मच रूह अफ़ज़ा सिरप ग्लास में डाल रही हूँ। रूह अफ़ज़ा ऑप्शनल है, आप नहीं पसंद करते हैं तो इसका इस्तेमाल ना करें। अब हम इसमें थोड़ा सा सेवई custard डालेंगे। इसके ऊपर से हम कटे हुए फ्रूट्स थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। फ्रूट्स में मैंने मैंगो, केला, ग्रेप्स, सेब लिए हैं। अब मैं कटे हुए ड्राई फ्रूट्स और टूटी फ्रूटी इसमें डाल देती हूँ। फ्रेंड्स, फ्रूट में आपको जो भी पसंद हो उसी का इस्तेमाल करें। इसके ऊपर से आधा चम्मच रूह अफ़ज़ा सिरप डाल देंगे। अब हम सेवई की दूसरी लेयर बनाएंगे। सेवई custard के बाद हम कटे हुए fruits, dry fruits, tutti frutti डालकर आधा चम्मच रूह अफ़ज़ा सिरप डालेंगे। सेवई custard में मैंने पहले भी ड्राई फ्रूट्स और फ्रूट्स का इस्तेमाल किया था, इसलिए इस समय हम इन्हें ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल नहीं करेंगे। वैसे आप जितना चाहें उतना इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
सबसे लास्ट में हम इसके ऊपर आधा चम्मच रूह अफ़ज़ा सिरप डालेंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर एक चेरी डाल देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, सेवई custard falooda बनकर तैयार है। ये देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है। कटोरी में भी हम इसे इसी तरीके से सर्व करेंगे। ये बहुत ही शानदार और लजीज बना है। इसे आप एक बार बनाकर देखिए, ये आपके जुबान से उतरेगा नहीं। फ्रेंड्स, सेवई की खीर की जगह सेवई custard falooda की इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए। मुझे उम्मीद है कि ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करिएगा और साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।